जवान मूवी का ऑफिशियल उसकी रिलीज डेट जो है वो आज सामने आ चुकी है, एकदम से धांसू वाले एक क्लिप के साथ, जो कि बहुत मज़ा आया। और सेवन सितंबर, ओके। और उसके बाद मतलब 20 दिन के बाद सलार मूवी रिलीज होनी है 28 सितंबर। और सलार मूवी के 20 दिन के बाद Leo मूवी रिलीज होनी है 19 अक्टूबर। और Leo मूवी के 20 दिन के बाद टाइगर 3 रिलीज हो रही है टेंथ नवंबर। मतलब 20-20 दिन का यहाँ पे गैप है। और ये तीनों फिल्म, जवान हो गया, सलार हो गया, Leo हो गया, ये तीनों के तीनों फिल्म पोटेंशियल रखते हैं 1000 करोड़ का, लेकिन गैप कितना है? बीस, 20 दिन का। <laughs> असली विजेता तो तब होगा यार, और डायरेक्टली हमें उस टाइम पे पता चलेगा कि 20 दिन के अंदर कौन बाजी मारा, जवान, सलार या फिर Leo. और देखो ना, तीनों के तीनों फिल्म अलग-अलग इंडस्ट्री से भी है। मतलब हालांकि तीनों के तीनों फिल्म पैन इंडिया लेवल पे है, लेकिन जॉनर जो है, एक तो बॉलीवुड से, हीरो के हिसाब से अगर हम देखें तो शाहरुख खान बॉलीवुड से, प्रभास टॉलीवुड से और थलपति विजय सर कॉलीवुड से। और तीनों के तीनों अपने अपने इंडस्ट्री में बहुत ही ज़्यादा खतरनाक मतलब फैन बेस रखे हैं। बॉलीवुड में बादशाह कहलाते हैं शाहरुख खान, वो किंग है। टॉलीवुड में प्रभास, कॉलीवुड में थलपति विजय सर। मतलब यार खतरनाक है यार, सोचते ही रोंगटे खड़े हो रहे हैं कि भाई बीस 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 दिन के अंदर मतलब इंडियन सिनेमा के सबसे खतरनाक फिल्में आ रही हैं, Jawan, Salaar, Leo. और 20-20 दिन के अंदर इन लोगों को अपने जो पोटेंशियल रखते हैं 1000 करोड़ का, जो जब भी 1000 करोड़ की कलेक्शन वाली बात होती है 2023 की, आफ्टर पठान मूवी हो गया, तो ये तीनों फिल्म का नाम ज़रूर आता है यार। अब ये देखना बाकी है कि ये तीनों फिल्म जो है 20-20 दिन के अंदर कौन जीतता है और कौन बाजी मारता है। यार कड़क टक्कर है और मज़ा आएगा ये देखने में, ये रिजल्ट देखने में बड़ा मज़ा आएगा कि जवान 20 दिन के अंदर कितना कलेक्शन करता है, सलार 20 दिन के अंदर कितना कलेक्शन करता है, या फिर Leo मूवी 20 दिन के अंदर कितना कलेक्शन करता है। हाँ, हालांकि ये बात ये है कि जो पहले रिलीज होगा वो स्क्रीन खाएगा, लेकिन 20 दिन है यार, थ्री थ्री वीक्स है ना, थ्री थ्री वीक्स में स्क्रीन खा जाने वाली बात तो समझ में आती है, लेकिन उतना भी नहीं है, क्योंकि उसके बाद जो फिल्म आ रही है वो भी बहुत खतरनाक फिल्म है। देखो जवान मूवी के बाद सलार आ रही है 3 वीक्स के बाद, और सलार मूवी का भी बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है, फैन बेस बहुत ज़्यादा है, लोग इंतज़ार कर रहे हैं। और अगर के जी एफ कनेक्शन वगैरह कुछ हो गया तो बहुत बवाल हो जाएगा। उसके बाद Leo मूवी, वो तो विक्रम का पार्ट है, तो यार <laughs> बहुत खतरनाक यार, गुजबम वाली चीज़ है यहाँ पे कि <laughs> सच में देखते हैं। बस आपको क्या लगता है कि 20 दिन के अंदर किसका कलेक्शन सबसे ज़्यादा होगा, मतलब जवान का, सलार का या फिर Leo का?
20 दिन का कमाल देखना है कि किसका कलेक्शन सबसे ज़्यादा हो रहा है, हज़ार करोड़ का आंकड़ा कौन पार कर पा रहा है बीस दिन, बीस दिनों के अंदर, और 20 दिनों के अंदर हज़ार करोड़ के आंकड़ा पार करके और कितना जा रहा है। भाई मैं यहाँ पे तो एक बात सोचता हूँ कि देखो आ, सलार जीत जाएगा, जवान जीत जाएगा, कोई बोलेगा कि लियो जीत जाएगा, अपने अपने पसंद के हिसाब से, अपने अपने फेवरेट हीरो के हिसाब से, अपने अपने पसंद की फिल्म के हिसाब से सब लोग बोलेंगे यहाँ पे। लेकिन मैं एक चीज़ यहाँ पे सोचता हूँ कि भाई तीन तीन खतरनाक फिल्में हमें देखने को मिलने वाली है यार। अगर हम टाइगर थ्री को भी ऐड कर दें यहाँ पे, और इस तरह फिर एनिमल मूवी को भी ऐड कर दें, तो भाई <laughs> बस कुछ ही दिनों के अंदर अंदर कितने खतरनाक फिल्में हमें देखने को मिलने वाली है। भाई देखो जवान से हम अगर शुरू करेंगे, जवान मूवी किस लेवल की फिल्म होगा अभी तो ये अनाउंसमेंट वीडियो देख करके मुझे पता चल गया है, है ना। और वो अभी जो आया है वो अनाउंसमेंट वीडियो, ये हाइप को देख करके बताने की ज़रूरत नहीं है। जवान मूवी के बाद फिर सलार मूवी किस लेवल की फिल्म होगा आपको पता है, फिर लियो मूवी किस लेवल का फिल्म होगा, फिर टाइगर थ्री किस लेवल का फिल्म होगा। तो भाई बैक टू बैक बहुत ज़्यादा खतरनाक फिल्म देखने को मिलने वाली है, और बैक टू बैक देखने को मिलने वाली है, मतलब आप भूल नहीं, जवान का आपको जवान का कहर आपके दिमाग से जाया नहीं होगा और डायरेक्ट सलार आ जाएगा। सलार का कहर नहीं टूट, नहीं, सलार का जो तूफान उठने वाला है वो नहीं थमा होगा, फिर लियो आ जाएगा, लियो का तूफान नहीं थमा होगा और टाइगर थ्री आ जाएगा। मज़ा आएगा यार, इंडियन सिनेमा किस लेवल पे जाएगा और क्या कहर मचाएगा, बहुत मजा आएगा। बस देखते हैं यार कि 20 दिन के अंदर कौन ज़्यादा कलेक्शन करता है। आप comment करके मुझे जरूर बताना कि जवान, सलार और लियो के बीच जो 20 दिन का गैप है, 20 दिन के अंदर कौन ज़्यादा कलेक्शन करेगा और तीनों में से कौन होगा विनर 20 दिन के कलेक्शन के बाद। Okay, thanks for watching, have a nice day, take care.